हेलो मेरे CUET एस्पिरेंट, I hope आप लोग बहुत अच्छे हो गए और बोर्ड की एग्जाम बहुत अच्छे से दे लिया आप लोगों ने, वो जो हमारा स्टेप था आपने बहुत अच्छे से पार कर लिया। अब आप एक CUET एस्पिरेंट बन गए हो और उसके रिगार्डिंग हम थोड़ा सा डिस्कस करने आने आए हैं। हमें पता है कि आप सभी को सब कुछ पता है, फिर भी हम आपको बार-बार रिकॉल कराने आते हैं, रिमाइंड कराने आते हैं, आपके अंदर जो है आपको दिखाने आते हैं। अब सबको पता है कि जो हमारा लास्ट डेट है CUET का फॉर्म का वो 26 ऑफ मार्च रहने वाला है, तो इसके पहले फॉर्म फिल कर लो। आज आपका जो भी डेट है उस हिसाब से आप अपना फॉर्म फिल कर लो। अब बात करते हैं एग्जाम का जो स्टार्टिंग है, कहां से स्टार्ट हो जाता है। फिफ्टींथ ऑफ मे से हमारा एग्जाम स्टार्ट होने वाला है। अब आप देख लो मार्च, अप्रैल, मई, हमारे पास लगभग लगभग अप्रोक्स में सिर्फ और सिर्फ 60 दिन ही बचे हैं। अब इस 60 दिन में ऐसा क्या कर जाओ कि वो एक जो ड्रीम यूनिवर्सिटी आपने दे रखी है, अ, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली देख रखी है या बीएचयू देख रखी है, वो आपको मिल जाए। मतलब कि आपका जो करियर जो है एक अच्छे मुकाम पे पहुंच जाए और आज से 4 साल बाद आपको रिग्रेट ना हो कि आपने ये स्टेप उठाया था। तो ये वो सीढ़ी है जहां आपको चढ़ना है या नहीं चढ़ना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट हाँ, हम आपको गाइड कर सकते हैं, आपको बता सकते हैं कि आपको ये सीढ़ी जरूर जरूर से चढ़नी चाहिए, ठीक है, क्योंकि एक ग्रेजुएशन की डिग्री बहुत इंपॉर्टेंट होती है लाइफ में आगे बढ़ने के लिए। अब बात करते हैं, अब डेली कितने घंटे पढ़े भाई, 60 दिन बचा हुआ है, 60 दिन में ऐसा क्या करना है ये हमारे और आपके ऊपर डिपेंड करता है कि हम आपको वो कौन सा कंटेंट दे दें या आप अपने ऊपर वो अपने तरीके से कौन सा एफर्ट लगा दें कि आपको वो अच्छी सी कॉलेज, अच्छा रैंक मिल जाए। तो बात करते हैं कि डेली कितने घंटे पढ़े, 10 घंटे, 20 घंटे, 8 घंटे, 9 घंटे मायने नहीं रखते। आपने जो भी पढ़ा है, जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ा है आपने, वो क्लियर होना चाहिए, भले वो 5 मिनट में क्यों ना हो। 10 घंटे पढ़ने वाले वो नहीं कर पाते जो 2 घंटे 5 घंटे पढ़ के बच्चे कर जाते हैं। तो अपने एफर्ट पे आपको मेहनत जो कर रहे हैं आप, उस पे भरोसा रखना है, खुद पे भरोसा रखना है, 10 घंटे पढ़ने पे भरोसा नहीं रखना आपको, ठीक है। ये डेली कितने पढ़ने हैं ये हर इंसान का अलग-अलग होता है, कोई 10 घंटे पढ़ के लेकर आएगा, कोई 5 घंटे पढ़ के लेकर आएगा, ठीक है। ये सबका अपना अपना इंडिविजुअल होता है, ठीक है। तो कितने पढ़ने, कितने घंटे पढ़ने, ये आपको खुद से बनाना है कि आप कितने घंटे पढ़ के ला सकते हो, ठीक है। लेकिन बोर्ड की तरह पढ़ाई नहीं करना है आपको, सब्जेक्टिव जाके लर्न करके लिख के नहीं आना है वहां पे। आपके जितने भी ये जो होता है ना दिमाग कितना चला सकते हो, कितना क्रिएट कर सकते हो, कितने तरीके के कॉन्सेप्ट इस दिमाग में भर सकते हो, अब उस पर डिपेंड करता है। तो घंटे इंपॉर्टेंट नहीं है, कॉन्सेप्ट कितने बिल्ड कर दिया आपने, कितने चीजें दिमाग में डाल ली आपने, भले 2 घंटे क्यों ना पढ़ के क्यों, ये इंपॉर्टेंट है अब, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि choose your domain. Form fill कर रहे हो अभी तक तुम सभी के सभी, डोमेन भरते वक्त गलती मत करना, ट्वेल्थ का जो सब्जेक्ट है उसी को एज अ डोमेन फिल करना, उसके बाद ही आप अपना कॉलेज, अपना जो भी कोर्सेज हो वो ले सकते हो, ठीक है। अब जीटी जरूर से ले लेना मेरी तरफ से, क्योंकि मतलब मेरी तरफ से नहीं, मतलब मेरी एक राय मानो तो जीटी ले लेना, क्योंकि जीटी लेने के बाद आप मैक्सिमम कोर्सेज के, कोर्सेज के लिए एलिजिबल हो जाते हो। अब बात करते हैं, जीटी ले लिया और एक लैंग्वेज, लैंग्वेज हमारा कोई भी एक हो सकता है, ठीक है, कोई भी आप लैंग्वेज हिंदी ले लिया, इंग्लिश ले लिया, मैक्सिमम बच्चे इंग्लिश ही लेते हैं, ठीक है, इंग्लिश ले लिया, तो ये जो कॉम्बिनेशन बनता है क्या, GT, language plus domain subject जो भी आपका तीन प्लस जीटी, ये जो कॉम्बिनेशन बनता है, इस कॉम्बिनेशन से आप मोर कोर्सेज के लिए एलिजिबल हो जाते हो फॉर द मोर यूनिवर्सिटी, आपको ज्यादा ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं स्ट्रेटेजी कैसे बनाएं। ट्वेल्थ की जो स्ट्रेटेजी थी अब उसको वहीं खत्म कर दो। भले ही आपका ट्वेल्थ का 70-80% सिलेबस है, लेकिन ट्वेल्थ की स्ट्रेटेजी से आप एमसी, भाई इसमें एमसीक्यू है, नेगेटिव मार्किंग है, एक नंबर पांच क्वेश्चन का है। अब ट्वेल्थ में क्या था, एक नंबर का भी है, दो नंबर का भी है, तीन नंबर का भी है, चार नंबर का भी है, तो उस हिसाब से हम पढ़ाई करते हैं कि भाई ये पांच नंबर वाले क्वेश्चन है, ये चार नंबर वाले क्वेश्चन है। बट यहाँ पे हर चैप्टर बराबर है, हर चैप्टर से इक्वल मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इवन रिलेशन एंड फंक्शन से भी पांच मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो कैलकुलस से भी पांच मार्क्स के क्वेश्चन जाते हैं। तो हर चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो ऐसा सिलेबस, ऐसा हम स्ट्रेटेजी बनाएंगे कि उस स्ट्रेटेजी में चैप्टर को इंपॉर्टेंस दिया जाए। अब अब नहीं है ना कि हाँ भाई रिलेशन एंड फंक्शन से दो नंबर के पूछे जाते हैं, चार नंबर से पूछे जाते हैं, नहीं, पांच नंबर से पूछे जाते हैं। दिमाग में ये लेकर आओ कि एक क्वेश्चन पांच नंबर का आ सकता है और गलत किया तो एक नंबर जा भी सकता है, ठीक है। तो स्ट्रेटेजी बोर्ड से अलग होनी चाहिए। अब focus more on clarity of concept, learn करके रट के बोर्ड में जाके लिख के चले आए। क्यों? क्योंकि हमें पता था कि ये क्वेश्चन जरूर हो सकता है, रिपीट नहीं हुआ था लास्ट ईयर, तो पिछले साल हुआ था, next last to the last year हुआ था, तो हो सकता है अभी। तो हम लर्न करके जाते हैं, छाप के चले आते हैं, स्टेप मार्किंग तो मिल ही जाता है हमें। बट यहाँ ऐसा नहीं है, आप स्टेप सॉल्व कर रहे हो उससे हमें मतलब नहीं है एग्जामिनर, एग्जामिनर को, आपने मार्क कौन सा आंसर किया है उससे वो इंपॉर्टेंट है। जो फाइनल आंसर है आपका वो होना चाहिए कि हाँ वो एक्यूरेट है या नहीं, वो सही है या नहीं। तो एक्यूरेसी और टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है और वो आपका यहीं पे होगा। जब भी कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हो, जब भी पीवाईक्यू सॉल्व कर रहे हो, तो ध्यान रखना कि टाइम मैनेजमेंट सही है या नहीं, आप जो भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो वो एक्यूरेट है या नहीं, कितने टाइम में एक्यूरेट कर दिया आपने, ये इंपॉर्टेंट है। I think आप लोगों को समझ में आया होगा। अब भाई पढ़ लो इसे क्या लिखा हुआ, Junoon is all about getting the dream college, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज। गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़ना एक अलग ही बात होता है। मैं बीएचयू से हूँ तो बीएचयू के बारे में बता सकती हूँ, मतलब बीएचयू मेरा वहाँ घर पे, घर भी वहीं पे, तो बीएचयू मुझे बहुत पर्सनली मुझे बहुत पसंद है क्योंकि वहाँ का इन्वायरमेंट, वहाँ का कल्चर आपको नहीं मिलेगा। बनारस लोग दूर दूर से आते हैं, तो भाई बीएचयू जैसा कोई मतलब, हाँ डीयू भी ऐसा नहीं कहेंगे, डीयू बहुत अच्छा कॉलेज है, पर बीएचयू फॉर मी बीएचयू, ठीक है। तो अब जुनून बैच हमने आपके लिए लॉन्च किया है, उसके बारे में अभी डिस्कस करेंगे कि जुनून बैच अभी तक आप लोगों ने इनरोल नहीं किया है तो प्लीज जाके आज ही इनरोल कर दो। आप लोगों को कहने पे हमने 100 प्लस सीट हमने बढ़वाई थी, इंक्रीज करवाई थी, जिसमें से 80% सीट जो है वो रिजर्व हो चुकी है अभी तक में। अब जितने बचे हैं जल्द से जल्द, क्योंकि कल से हमारा फोर्टीन्थ ऑफ मार्च है, कल, कल से हमारा, अ, नया बैच स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। अब ये बैच हमारा फोर्टीन्थ ऑफ मार्च से स्टार्ट हो गया है, तो कोशिश करो कि आप लोग इनरोलमेंट ले लो, ठीक है। अब बात करते हैं मेक सिलेबस। भाई सबसे मेन जो होता है ना, पहला स्टेप हमने नीचे लिखा है, क्योंकि फर्स्ट स्टेप यही है कि सिलेबस को जिरोक्स करवा के टेबल पे रख दो, फोन में रख लो। सिलेबस वो फ्रेंड होता है, वो बेस्ट फ्रेंड होता है। अगर आपका कोई टॉपिक छूट भी गया है ना और वो सामने दिख गया तो तुरंत आएगा, भाई तूने ये नहीं किया हुआ है, जल्दी कर इसको, तूने ये नहीं पढ़ा हुआ, ये जल्दी छूट गया, जल्दी कर इसको। तो सिलेबस को बेस्ट फ्रेंड फॉर एवर बनाओ, हमेशा सामने, क्योंकि सिलेबस से अगर आप वेल नोन हो, सिलेबस पता है आपको, तो आपको पता है कि आपको जाना कहाँ है, आपको करना क्या है और कितना करना है, कहाँ तक पढ़ा है आपने और कितना बाकी रह गया, ये आपको सब सिलेबस ही बताता है। सिलेबस नहीं पढ़ा है तो चार जगह घूम लोगे तब भी समझ में नहीं आएगा, हर टीचर अपना अपना ज्ञान देके चला जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं जुनून में, ठीक है। अब जुनून क्या है? जुनून वो सीरीज है, जुनून वो बैच है जो हमने आपके लिए लॉन्च किया है, ठीक है। Science Adda247 पे जाइए और कोर्सेज में जाके, स्कूल के ट्वेल्व में जाके सीबीएसई क्लास पहला जो आपको दिख रहा है जुनून, ठीक है, आप इसमें जाके अपने आप को इनरोल कराइए। और भाई मैं तो कहती हूँ ड्यू लो यार, बिल्कुल ड्यू लो, लेकिन बीएचयू को भी पीछे मत छोड़ो। बीएचयू बहुत अच्छा कॉलेज है, आप सर्च कर लेना कि वो कौन से रैंक पे आता है, ठीक है। बाय नाउ में जाइएगा और प्लीज अनु 20 कोड यूज कीजिए फॉर द मैक्सिमम डिस्काउंट, ठीक है। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए अनु 20 कोड यूज कीजिए। आपको यहाँ पे जितना भी है उससे ज्यादा डिस्काउंट मिलेगा टू नाइन, और इससे भी कम होगा। आपके कुछ पॉइंट्स होंगे, ऐप में कुछ पॉइंट्स भी होता है, आप उसको भी लगा देना, तो ये 2800 समथिंग का पड़ जाएगा। तो आपको इतना कोड क्या यूज करना आपको, यूज कोड अनु, ठीक है, आपको कोड यूज करना है Anu 20 for the maximum discount, Anu ट्वेंटी। और कोड ले लिया, क्लास ले लिया तो आप Anu, Anu dot Singh at the rate, at the rate Adda, Adda two four seven dot com पे मैसेज कर दो कि आपने ये कोर्सेज ले लिया है, ठीक है। और अगर कोई क्वेरी है तो आप इस पे मुझे ईमेल कर सकते हो। थैंक यू सो मच। अपने फ्यूचर की तैयारी करो और जी जान लगा दो। मिलते हैं क्लासेज में।